हेलो फ्रेंड्स, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरी किचन में। तो आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी खिचड़ी। जी हाँ, ये वही खिचड़ी है जिसका नाम सुनते ही बहुत सारे लोगों की तो भूख ही मिट जाती है। लेकिन आज की जो खिचड़ी है ये वाकई बहुत स्पेशल है और ये हम Bihar ke style में बनाने वाले हैं। Bihar में अक्सर सैटरडे के दिन लोगों के घरों में खिचड़ी ही बनती है। ये भी माना जाता है कि शनिचर के दिन यदि हमारे घर में खिचड़ी बने तो उससे शनि ग्रह के जो दोष होते हैं वो मिट जाते हैं। इस बात में कितनी सच्चाई है ये तो मुझे नहीं पता, लेकिन हाँ, अगर एक दिन हम हफ्ते में खिचड़ी खाएं तो हमारा जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो बिल्कुल दुरुस्त हो जाता है। आज हम Bihar ke style की खिचड़ी बनाएंगे। इसके साथ कुछ स्पेशल side dish बनाई जाती है जिसमें कि मीठी tamatar ki chatani और साथ ही साथ aloo chokha। तो आइए हम शुरू करते हैं। इसके लिए बहुत सिंपल इंग्रेडिएंट्स आपको चाहिए जो कि आपके घर में हमेशा मौजूद रहते हैं और सब्जियों की चिंता बिल्कुल ना करें। जो भी सब्जी आपके पास अवेलेबल है, एक करेला, भिंडी, इन सारी सब्जियों को छोड़ करके जो भी सब्जी आपके पास है उन्हीं सब्जियों से हम ये स्पेशल खिचड़ी आज बनाएंगे। तो आइए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, इस खिचड़ी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें दो तरह की दालें चाहिए और चावल चाहिए। जो भी चावल आप खाते हैं वही चावल इसमें आप यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर चावल जो है वो मैंने थ्री फोर्थ कटोरी लिया है। मूंग दाल भी हमने चावल के बराबर ही लिया है, थ्री फोर्थ कटोरी। और इसके अलावा एक और दाल है मसूर दाल, बिना छिलके वाली, ये हमने लगभग आधा कटोरी लिया है। तो हम इस मसूर दाल को सबसे पहले इस मूंग दाल में मिला देते हैं। तो अब आप देख सकते हैं एक कटोरी में तीन चौथाई चावल है और दूसरी कटोरी में तीन चौथाई मूंग दाल और उसके ऊपर हमने मसूर दाल डालकर इसे पूरा एक कटोरी बना दिया है। खिचड़ी में हमेशा दाल की मात्रा अगर आप ज़्यादा रखेंगे तो इससे खिचड़ी जो है वो बहुत ही टेस्टी बनती है। तो अब आइए देख लेते हैं, इसमें हम कुछ सब्जियां मिलाएंगे। यहाँ पर मेरे पास एक छोटी सी लौकी है, वो मैंने छील करके रख ली है। दो गाजर हैं, दो छोटे-छोटे बैंगन मैंने लिए हैं, छोटा सा एक प्याज है, एक टमाटर है और यहाँ पर मैंने थोड़े से छोटे वाले सोया चंक्स लिए हैं। इन्हें आपको बिल्कुल भी उबालना या गर्म पानी में नहीं डाल के रखना है। इसे हम सिर्फ धो करके सब्जियों के साथ ही भुनेंगे और जब इसमें हम सीटी लगाएंगे खिचड़ी में तो ये अपने आप ही पक जाएगा। इस खिचड़ी के साथ हम आलू का चोखा भी बनाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दो मैंने मीडियम साइज़ के आलू ले लिए हैं। जब हमारी खिचड़ी हम पकाएंगे उसके साथ ही ये आलू भी हम कुकर में डाल देंगे, जिससे कि चोखे के लिए आलू भी हमारा साथ में ही उबल जाएगा। अब इसके बाद जो एक दूसरी side dish इसमें बनती है वो है मीठे tamatar ki chatani। तो मीठे tamatar ki chatani के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पर चार मैंने मीडियम साइज़ के टमाटर ले लिए हैं।
यहाँ पर तड़का लगाने के लिए एक तेज़पत्ता है, एक लाल मिर्च है। इसके साथ ही इसमें जो सबसे स्पेशल चीज़ है जिससे तड़का लगता है वो है पाँच फोड़न। यहाँ पर जो ये पाँच फोड़न है ये पाँच मसालों से मिलकर के बनता है। जब मैं इस टमाटर को छौंक लगाऊँगी तो मैं आपको ये बताऊँगी कि इसमें कौन-कौन से पाँच मसाले ऐड किए हुए हैं। तो ये सारी चीज़ें हम तड़के में यूज़ करेंगे। इसके साथ ही हमें थोड़ा सा इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड करना है। ये इसके टेस्ट को बहुत ही ज़्यादा बढ़ा देता है। थोड़े से टूटे हुए काजू हैं और थोड़ी सी किशमिश है। अगर आपके पास सूखे हुए डेट्स हैं तो उन्हें भी आप थोड़ी देर के लिए पानी में भिगा करके इसमें यूज़ कर सकते हैं, वो भी इसमें बहुत ही अच्छा लगता है। तो ये बहुत ही स्पेशल चटनी है फ्रेंड्स, इसे आप स्किप मत कीजिए। इस खिचड़ी के साथ तो इसका कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा होता है। और इवन इस चटनी को बना करके आप फ्रिज में रख सकते हैं। पूड़ी, पराठों या रोटी के साथ भी ये चटनी बहुत ही बेहतरीन लगती है। तो आइए सबसे पहले हम इस टमाटर की चटनी को ही छौंक देते हैं ताकि ये धीरे-धीरे पकता रहे। तो यहाँ एक कढ़ाई मैंने चढ़ा दी है गैस पे। थोड़ा सा इसमें तेल मैंने डाला है। इसे आप घी में भी बना सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैंने एक से डेढ़, यहाँ पर मैंने बहुत थोड़ा सा एक डेढ़, यहाँ पर मैंने एक से डेढ़ टीस्पून रिफाइंड ऑयल डाला है। अब इसमें हम सबसे पहले ये पांच फोड़न वाला जो तड़का है वो लगाएंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने वन फोर्थ टीस्पून ज़ीरा लिया है। उसके बाद इसमें वन फोर्थ टीस्पून राई है, मेथी के दस से बारह दाने हैं, और ये जो चीज़ है ये है कलौंजी, या फिर आप इसे अनियन सीड्स भी कहते हैं। ये और भी थोड़ा आपको लेना है, लगभग वन एट्थ टीस्पून आपको इसमें लेना है। और इसके बाद जो सबसे ज़्यादा मात्रा में डलती है वो है सौंफ, ये हमें हाफ टी स्पून के करीब इसमें लेना है। तो ये हमारा बन गया पाँच फोड़न। हम सबसे पहले तेल में इसे डालेंगे। इसके बाद तेज़पत्ता मैंने डाल दिया है और लाल मिर्च भी तोड़ करके आप इसमें ऐड कर दीजिए। जैसे ही ये तड़का थोड़ा सा भुन जाएगा, भुनते समय इसकी बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। इसके बाद ये जो ड्राई फ्रूट्स हैं वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। आपको बहुत ज़्यादा ड्राई फ्रूट्स को नहीं भूनना है। जैसे ही थोड़ा सा ये तेल में पक गया, ये जो टमाटर हमने काट करके रखा है ये हम इसमें ऐड कर देंगे। यहाँ पर थोड़ी सी आपको हल्दी डालनी है, सा वन फोर्थ टी स्पून के करीब आपको नमक डालना है। क्योंकि हम इसमें बाद में चीनी मिलाएंगे और नमक जो है सिर्फ इस टेस्ट को बैलेंस करने के लिए हम ऐड करेंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स करके ढक करके हम छोड़ देते हैं ताकि ये धीरे-धीरे पकता रहे। इसके बाद हम जल्दी से यहाँ पर खिचड़ी की तैयारी भी कर लेते हैं। कुकर मैंने गैस में चढ़ा दिया है। आज का जो ये लंच का प्रोग्राम है ये मैं बहुत ही कम तेल में बनाना चाहती हूँ ताकि ये काफ़ी हेल्दी रहे। और ये एक ऐसी रेसिपी है जो कि बच्चे, बूढ़े हर कोई इसे खा सकता है। मिर्च भी जो है वो थोड़ा सा संभल कर डालें ताकि बच्चों के लिए भी ये ज़्यादा तीखी ना हो। तो यहाँ पर थोड़ा सा आप देख सकते हैं मैंने वन टीस्पून के करीब इसमें सरसों का तेल डाला है। आप दूसरा तेल भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। जैसे ही ये तेल गर्म होगा यहाँ पर थोड़ा सा हम ज़ीरा डाल देंगे।
और थोड़ा सा हींग, वैसे तो ये काफ़ी डाइजेस्टिव है, इसे डाइजेशन के लिए हमें हींग की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हींग जो है वो टेस्ट भी इसका बढ़ा देता है। तो थोड़ा सा तीन से चार पिंच हम इसमें हींग डाल देंगे। और इसके बाद जो छोटा सा प्याज हमने शुरू में सब्ज़ी के साथ लिया था उसे मैंने कट कर दिया था, वो हम इसमें डाल देंगे। थोड़ा सा इसे भुनेंगे। आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि तेल हमने बहुत कम डाला है तो इसे लगातार चलाते रहें, नहीं तो ये जल भी सकता है। और जैसे ही प्याज हल्का सा भुन जाएगा, एक एक करके हमारे पास जो भी सब्जियां हैं, जैसे लौकी कटी हुई है, फिर गाजर है, ये सारी चीज़ें हम ऐड कर देंगे। सोया चंक्स जो थे उन्हें भी मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है, इसे भी हम इसमें डाल देंगे। अब यहाँ पर दो बैंगन भी हमारे पास थे, उन्हें भी मैंने काट लिया है, उसे भी हम इसमें ऐड कर देंगे। सबको अच्छे से मिक्स कर दीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वन टीस्पून के करीब मैंने इसमें नमक मिलाया है। खिचड़ी के हिसाब से नमक हम बाद में भी डाल सकते हैं, इसीलिए अभी हमने थोड़ा सा ही नमक डाला है। और यहाँ पर हाफ टी स्पून के करीब मैंने हल्दी डाल दिया है। इसे अच्छे से चला लें, लगातार इसे भूनते रहें। गैस का फ्लेम जो है वो कम ही रखें। कि अगर आपको लग रहा है कि सब्जियां नीचे चिपक रही हैं तो थोड़ा सा आप इसमें पानी भी ऐड कर सकते हैं।
तो यहाँ पर अब हम जो कटे हुए टमाटर हैं उनको भी हम यहाँ पर ऐड कर देते हैं और अच्छी तरह से इनको मिक्स कर लेते हैं।
और उसके बाद ये चावल दाल सब कुछ मैंने धो करके रख लिया था। तो फाइनली थोड़ी देर दो से तीन मिनट इन सब्जियों को चलाने के बाद हम ये जो राइस है और दाल है जिसे हमने धो करके रखा था, इसे हम इसमें ऐड कर देंगे। इसे भी हम थोड़ी देर चलाएंगे। अगर ये चिपक रहे हो नीचे तो आप थोड़ा सा इसमें पानी भी ऐड कर सकते हैं। थोड़ी देर इन्हें भी हमें चलाना है। इसके बाद आइए हम देख लेते हैं अपने टमाटरों को। टमाटरों को भी पकते हुए करीब चार से पाँच मिनट हो चुके हैं। तो आप देख सकते हैं टमाटर बिल्कुल भी गल गए हैं। अब यहाँ पर हमें इसमें चीनी ऐड करनी है। तो यहाँ पर मैंने इसमें तीन टीस्पून भर करके चीनी जो है वो ऐड कर दी है। जो आपकी कलछी है उससे थोड़ा सा मैश कर लें। चीनी ऐड करते ही ये थोड़ा सा आपको पतला नजर आएगा। तो यहाँ पर मैंने फिर से इसे ढक दिया है। गैस का फ्लेम कम करके तीन से चार मिनट बस हमें और इसे पकाना है। तो आइए अब देख लेते हैं हमारी खिचड़ी का क्या हाल है। अब ये थोड़ी सी भुन भी गई है। अब बस हमें यहाँ पर पानी ऐड करना है। तो यहाँ पर जिस कटोरी से हमने चावल नापा था उससे हमें छः कटोरी पानी इसमें ऐड करना है। और चूंकि अब ये क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा लग रही है तो मैं इसमें हाफ टी स्पून नमक भी ऐड कर देती हूँ। और ये जो आलू का चोखा बनाने के लिए हमने आलू रखे थे वो भी हम अच्छे से धो करके इसमें डाल देंगे। अब यहाँ पर कुकर का ढक्कन लगाकर हमें दो सीटी आने तक इसे पकाना है। अब आइए हम टमाटरों को देख लेते हैं। तीन से चार मिनट के लगभग हो चुके हैं। मीठी चटनी भी हमारी बिल्कुल रेडी हो गई होगी। तो यहाँ आप देख सकते हैं इसका कलर जो है वो ऐसा लग रहा है जैसे हमने इसमें रेड चिली वगैरह मिलाया है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। बस तड़के और नमक, हल्दी और चीनी के अलावा हमने कुछ भी इसमें नहीं डाला है। लेकिन इसका कलर आप देख सकते हैं, जैसा ये देखने में लग रहा है इसका स्वाद जो है वो इससे भी ज़्यादा अच्छा होता है। तो आप इस चटनी को ज़रूर एक बार बनाएं। तो यहाँ पर ये चटनी भी हमारी बन करके तैयार है। हम इसे साइड में रख देते हैं। कुकर में भी दो सीटी आ चुकी है। अब यहाँ पर स्टीम भी बिल्कुल निकल गया है। देखिए मैं कुकर का ढक्कन खोल देती हूँ।
और यहाँ आपने जैसे देखा, बिल्कुल अंदर जो दाल, चावल, हर चीज़ है वो पक चुकी है। यहाँ पर जो खिचड़ी की थिकनेस है, उसे आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। हमारे यहाँ पर ज़्यादा फ्लोइंग जो कंसिस्टेंसी होती है, उस तरह की खिचड़ी पसंद नहीं की जाती है। तो यहाँ पर मैंने खिचड़ी थोड़ा सा गाढ़ा रखा है। अगर आपको थोड़ा सा पतला चाहिए तो आप स्टार्टिंग में ही या तो सात कटोरी आप पानी डालिए या फिर खिचड़ी बनने के बाद एक कटोरी गर्म पानी और इसमें ऐड कर सकते हैं।
अब यहाँ पर हमने जो आलू का चोखा बनाने के लिए इसमें आलू डाला था, वो भी हम निकाल करके अलग कर लेते हैं।
खिचड़ी हमारी बन करके बिल्कुल रेडी है। अब इसमें हम शुद्ध घी का तड़का लगाएँगे। तो यहाँ पर मैंने गैस पे एक कलछी रख दी है। इसमें हम दो से तीन चम्मच शुद्ध घी डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने ज़ीरा डाल दिया इसमें, लाल मिर्च मैंने तोड़ करके डाल दी, एक सूखी लाल मिर्च मैंने डाला है, हींग थोड़ा सा डाल दिया और लास्ट में ये जो कलर के लिए कश्मीरी लाल मिर्च मैंने वन फोर्थ टी स्पून इसमें ऐड किया है। ये सारा जो तड़का है ये हम खिचड़ी में डाल देंगे। तड़का डालने के बाद खिचड़ी को बहुत ज़्यादा ना चलाएँ, नहीं तो सब्ज़ी और चावल दाल सब कुछ एकदम बिल्कुल मैश हो जाएगा और ये बहुत ही अजीब लगेगा। आलू के चोखे के लिए बहुत ही कम सामान चाहिए। ये मैं बहुत ही जो ट्रेडिशनल वे है उस वे से मैं ये बना रही हूँ खिचड़ी। वैसे तो टेस्ट के हिसाब से इसमें धनिया की पत्ती, प्याज, ये सारी चीज़ें डाली जा सकती हैं। कुछ सूखे मसाले भी आप डाल सकते हैं, लेकिन आज मैं यहाँ ये सब कुछ भी इसमें नहीं डालूँगी। सिर्फ ये जो लहसुन मैंने तीन लिया है उसे मैंने थोड़ा सा क्रश कर लिया। अब यहाँ पर ये जो लाल मिर्च मेरे पास है इसे हम गैस पे रोस्ट कर लेंगे। यहाँ पर छोटे-छोटे टुकड़ों में उसे आपको इस चोखे में मिला देना है। और यहाँ पर मैंने ये मिर्च भी तोड़ करके इस लहसुन में मिला दिया। इसके बाद ये आलू जो है उबले हुए, इसे भी हम इसमें मैश कर देंगे। यहाँ पर आलूओं को बहुत महीन नहीं आपको मैश करना है, थोड़े बहुत छोटे-छोटे चंक्स अगर रहेंगे तो वो अच्छे लगते हैं ऐसे चोखे में। तो यहाँ पर बहुत फाइन इसे मैश मत कीजिए, बस रफली इसे मैश कर दीजिए। और यहाँ पर थोड़ा सा मैंने इसमें हाफ टी स्पून के करीब सरसों का तेल इसमें डाल दिया है और थोड़ा सा इसमें हम एज़ पर योर टेस्ट थोड़ा सा नमक हम इसमें ऐड कर देंगे। अब इसे अच्छे से आप चम्मच से, हाथों से, जैसे भी आप कंफर्टेबल हो उस तरह से इसको अच्छे से मैश कर लीजिए। तो मैं इसे थोड़ा सा हाथ से भी मैश कर लेती हूँ। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा ये चोखा हमारा बिल्कुल गांव के स्टाइल का ये चोखा हमारा बन करके तैयार है। तो यहाँ पर अब सब कुछ हमारे पास तैयार हो चुका है। खिचड़ी हमारी रेडी है, मीठी चटनी बन चुकी है, चोखा हमने बना लिया। तो आइए अब हम खिचड़ी को सर्व करते हैं। तो यहाँ पर एक मैंने प्लेट ले लिया है। सबसे पहले आप एक साइड में जो खिचड़ी हमने बनाया है वो आप डाल दीजिए। उसके बाद यहाँ पर गांव में अक्सर खाना परोसने का भी एक ढंग होता है। हम कोई भी चीज़ कहीं भी नहीं रख सकते। जैसे खिचड़ी हमने जहाँ पर रखा है उसके राइट साइड में ही हमें सारी जो साइड डिशेस हैं वो हमें रखना चाहिए और लेफ़्ट वाली साइड को खाली छोड़ देना चाहिए ताकि वहाँ पे हम हाथों से या चम्मच से थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी लेकर के उसे खा सकें। ये जो चीज़ है ये बहुत सारे लोगों को पता भी होंगी, लेकिन आजकल की जो बच्चियाँ हैं जो न्यूली मैरिड हैं उनके लिए ये बिल्कुल नई चीज़ है। तो यहाँ पर इस चीज़ का भी आप ध्यान रखें कि आप जो साइड डिशेस हैं वो किस तरफ आप रख रहे हैं। तो यहाँ पर खिचड़ी के बाद जस्ट मैंने चोखा रख दिया, चोखे के बाद मैंने थोड़ी सी मीठी चटनी रख दी। अब यहाँ पर खिचड़ी के साथ दही जो है वो भी बहुत अच्छा लगता है, तो यहाँ पर मैंने थोड़ी सी मीठी दही रखी है और इसमें थोड़ा सा मैंने लाल मिर्च पाउडर, ज़ीरा पाउडर और थोड़ा सा मैंने काला नमक इसमें ऐड कर दिया है। और खीरे के कुछ स्लाइसेस आप रख सकते हैं और साथ ही साथ एक भुना हुआ पापड़। तो ये हमारा पूरी तरह से कंप्लीट एक मील तैयार हो गया। इसमें कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो कि मिसिंग है, चाहे वो मिठास हो, चाहे वो नमकीन हो, चाहे वो तीखा हो। तो यहाँ पर हर चीज़ का आपको इस थाली में टेस्ट मिलेगा। ये सारी चीज़ें प्रिपेयर करने में ज़्यादा से ज़्यादा आपको 45 मिनट्स ही लगेंगे और इतनी देर में ही इतना हेल्दी हमारा लंच जो है वो बन जाएगा। तो आई होप फ्रेंड्स आप सबको आज की ये खिचड़ी और साथ ही साथ ये जो कुछ साइड डिशेस मैंने बताया है इनकी रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर आपको आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी तरह की एक सिंपल और होमली रेसिपी के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए thank you, good bye, take care.